प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हम Great Caliphs Of Islam chapter की रीडिंग comprehension कर रहे हैं। आप जानते हैं ना silentletters क्या होते हैं? तो silentletters की डेफिनेशन है, Silent letters are letters that appear in the spelling of words but don't make a sound. यानी वो लेटर्स जो लिखने में, स्पेलिंग में तो आते हैं, लेकिन जब हम प्रोनाउंस करते हैं तो बोलने में उनकी कोई आवाज़ नहीं होती। जैसे ये क्या है, इसको English में नाइफ कहते हैं। नाइफ के स्पेलिंग क्या है? के एन आई एफ ई। तो आपने देखा कि नाइफ को लिखते वक्त के से शुरू करते हैं, लेकिन जब हम साउंड, आवाज़ निकलती है तो के की कोई साउंड नहीं है। तो नाइफ में के लेटर जो है वो साइलेंट है। अब हम मज़ीद कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। आप बताएं ये क्या हो रहा है? ये एक रस्सी है, इसको आपने ये इसमें गिरा लगाई है। तो गिरा लगाने को English में क्या कहते हैं? शाबाश, नॉट। नॉट, ये नॉट लगी है, नॉट को गिरा कहते हैं। तो आप देखें कि इसमें कौन सा लेटर साइलेंट है? शाबाश, वेरी गुड, इसमें के जो है वो silentletter है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। ये क्या है? ये आप सबके घर में है और इसमें 24 घंटे होते हैं। ये हमारा क्लॉक है, आवर। तो घंटे को क्या कहते हैं? वक्त का जो पैमाना है, आवर। तो आवर में भी कौन सा जो है लेटर वो साइलेंट है? शाबाश, एच जो है वो silentletter है। तो प्यारे बच्चों, हमारी ज़िंदगी अल्लाह ने एक थोड़ी सी देर के लिए हमें दुनिया में भेजा है। हर गुजरना, हर लम्हा जो है वो गुजरता जा रहा है और हमारे पास हम अपने अल्लाह के करीब होते जा रहे हैं। तो हमें चाहिए कि हम अपने वक्त को बेहतरीन तरीके से गुजारें। तो प्यारे बच्चों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जो सच्चा होता है वो नेकी के रास्ते पे होता है और नेकी का रास्ता जन्नत की तरफ ले जाता है। तो हमेशा सच बोलें। और अल्लाह ताला ने कौन सा नेकी का रास्ता हमारे लिए पसंद फरमाया है? हम हर नमाज में इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पढ़ते हैं। अल्लाह ताला हमें सीधे रास्ते की तरफ हदायत दे। उस पे कायम रहने के लिए कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ पढ़ें, आपको पता चले अल्लाह ताला हमें क्या कहता है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके की पैरवी करें। ये क्या है?
आप सब लोग किसी को गिफ्ट देते हैं तो उसे बहुत अच्छे से पेपर में रैप करते हैं। तो रैप जो है, लपेटने को, पैक करने को, किसी गिफ्ट को रैप कहते हैं। रैप के स्पेलिंग है W R A P, wrap, लपेटना। शाबाश, इसमें कौन सा साइलेंट लेटर है? शाबाश, आपने बिल्कुल सही पहचाना। डब्ल्यू जो है इसमें साइलेंट लेटर है। रैप कहते हैं किसी चीज़ को पैक करना, लपेटना। ये कौन सी, ये क्या है? जिस हाथ जिस जोड़ पे मोड़ते हैं उसको क्या कहते हैं Urdu में? उसको कलाई कहते हैं। और कलाई को English में क्या कहते हैं? रिस्ट। तो रिस्ट जो है वो कलाई कहलाती है, इसीलिए जो हम कलाई पे घड़ी बांधते हैं उसको रिस्ट वॉच कहते हैं। तो रिस्ट में कौन सा साइलेंट लेटर है? शाबाश, डब्ल्यू जो है वो रिस्ट में साइलेंट लेटर है। ये आप देख रहे हैं कि इसके घुटने में दर्द हो रही है, घुटने को बार बार पकड़ के गिरा है, चोट लगी है। घुटने को English में क्या कहते हैं? नी। नी के स्पेलिंग है के एन डबल ई, नी, घुटना। तो इसमें साइलेंट लेटर कौन है? शाबाश, बिल्कुल सही पहचाना, इसमें के जो है वो साइलेंट लेटर है, नी। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।